सभी को बहुत बहुत नमस्कार। आ, मेरा नाम Dr Suvrat Arya है। मैं कंसल्टेंट रूमेटोलॉजिस्ट हूँ दिल्ली और Noida में। आज हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे क्योंकि सर्दियाँ नज़दीक हैं और सभी लोग जानते हैं कि सर्दियों में जो गठिया की जोड़ों के दर्द और सूजन की तकलीफ होती है वो बढ़ जाती है। तो हम अपने लेवल पे यानी कि एक इंडिविजुअल पेशेंट के लेवल पे क्या कर सकते हैं इस चीज़ को हैंडल करने के लिए, साथ ही हम रूमेटोलॉजिस्ट की क्या मदद ले सकते हैं इस चीज़ को हैंडल करने के लिए। सबसे पहले तो जो लोग हमसे जुड़े हैं, मैं आशा करता हूँ कि इस कोविड के पेंडेमिक में आप सभी लोग और आपके रिलेटिव सब लोग सेफ हैं और आगे भी सेफ ही रहें। जल्द ही शायद वैक्सीन आ जाएगी और शायद इस पेंडेमिक का अंत नज़दीक होगा। तो जैसे मैंने अपना इंट्रोडक्शन तो आपको दे ही दिया है, अब हम सीधा आज के टॉपिक के बारे में बात करते हैं कि आज हम किन चीज़ों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम गठिया के कुछ तथ्यों के बारे में बात करेंगे, कुछ फैक्ट्स के बारे में बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे कि गठिया क्या है, गठिया के कौन से कॉमन प्रकार हैं जो सामान्यतः देखे जाते हैं, उनके क्या लक्षण होते हैं, और जो आज का इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि हम सर्दियों में गठिया के जो लक्षण हैं वो बढ़ा हुआ क्यों महसूस करते हैं और उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, और छोटे ब्रीफ में छोटी डिस्कशन करेंगे कि आर्थराइटिस का ट्रीटमेंट किस तरह से किया जाता है। तो सबसे पहले आप ये लेफ्ट हैंड साइड में इस इमेज को देखिए, ये एक नॉर्मल जॉइंट है जिसमें ऊपर अगर हम माने कि ये घुटने का जॉइंट है तो ये ऊपर की बोन है और ये नीचे की बोन है जिसका नाम फीमर होता है और नीचे की बोन का नाम टिबिया होता है। ये जो ब्लू लाइन है ये कार्टिलेज है और जो ये नीचे की बोन के ऊपर भी ब्लू लाइन है ये कार्टिलेज है। ये सॉफ्ट गद्दी की तरह होता है और इनके बीच में एक छोटी सी फ्लूइड की यानी कि एक तरल पदार्थ होता है जिसको साइनोवियल फ्लूइड भी कहते हैं। तो सामान्य जॉइंट में हड्डियां आपस में एक दूसरे से टच नहीं करती हैं और ये कार्टिलेज हड्डियों को दूर रखता है और बीच में जो फ्लूइड की लाइन है वो उसे ल्यूब्रिकेटेड रखता है ताकि जॉइंट स्मूथली बिना आवाज बिना दर्द के मूव कर सके। तो जो सबसे कॉमन आर्थराइटिस हम देखते हैं उसे ऑस्टियोआर्थराइटिस कहा जाता है, जो कि उम्र के साथ जोड़ों के घिसाव के साथ होने वाला गठिया है। अब इस स्कीमेटिक डायग्राम में आप देख सकते हैं कि जो ये कार्टिलेज की ब्लू लाइन है ये यहाँ से चली गई है। ये ऐसा क्यों होता है?
एजिंग के साथ धीरे धीरे ये कार्टिलेज का वियर एंड टियर यानी घिसाव शुरू हो जाता है। अगर आपका वजन ज़्यादा है, मोटापा है, या आप बहुत ही एक्सेसिव फिजिकल एक्टिविटी के प्रोफेशन में या स्पोर्ट्स पर्सन है, या आपका फैमिली हिस्ट्री है ऑस्टियोआर्थराइटिस की, तो ये कार्टिलेज के लॉस होने की स्पीड ज़्यादा हो जाती है। और ये कार्टिलेज जब पूरा घिस जाए या कुछ थोड़ा भी घिस जाए तो ये जो बोन्स हैं ये आपस में रगड़ खाने लगती हैं, टच होने लगती हैं, और इसकी वजह से जॉइंट्स में पेन, कड़कड़ाहट जैसी साउंड आना, मूवमेंट करने पे और जकड़न शुरू होता है। सबसे कॉमन जॉइंट जिसमें ऑस्टियोआर्थराइटिस होता है वो है घुटने का जॉइंट, जो हमारा शरीर का सारा वजन ढोता है। रूमेटॉइड आर्थराइटिस एक अलग तरह का गठिया है जो कि यंग एज में शुरू होता है और ये इम्यून सिस्टम रिलेटेड प्रॉब्लम है, यानी कि जो हमारे शरीर का इम्यून सिस्टम है जिसमें हमारे ब्लड के अंदर कुछ इम्यून सेल्स होते हैं जिनका काम है हमें इन्फेक्शन, बैक्टीरिया, वायरस से बचाना, तो अगर वो सेल्स हमारे शरीर के जॉइंट को ही फॉरेन टिश्यू समझ के उसके ऊपर अटैक करना शुरू कर दें तो उससे जो आर्थराइटिस डेवलप होता है उसे रूमेटॉइड आर्थराइटिस कहते हैं। आप देख सकते हैं कि इसके अंदर स्कीमेटिक डायग्राम में ये एरिया पूरा लाल दिखाया गया है। ये बेसिकली इसलिए है क्योंकि ये जो जॉइंट की झिल्ली यहाँ पे पतली सी लाल है ये सूज जाती है, इसके अंदर सेल्स भी आ जाते हैं और बड़े सारे प्रोटीन होते हैं जो सूजन करते हैं, जकड़न करते हैं। यहाँ पर ब्लड सप्लाई भी बढ़ जाती है, इसीलिए जॉइंट छूने में गर्म भी लगता है। और ये जो रूमेटॉइड आर्थराइटिस है ये शरीर के सभी जॉइंटों को प्रभावित कर सकता है, <clears throat> जबकि ऑस्टियोआर्थराइटिस ज्यादातर वजन उठाने वाले जॉइंटों को ही उम्र के साथ प्रभावित करता है। तो रूमेटॉइड आर्थराइटिस फीमेल्स में थोड़ा ज्यादा होता है और इसकी एज ऑफ ऑनसेट भी रूमेटॉइड और ऑस्टियोआर्थराइटिस से काफी कम होती है। आमतौर पे 20 से 40 के बीच में ये शुरू होता देखा गया है। आमतौर पे शुरुआत हाथों के छोटे जॉइंटों से होती है जो सूज जाते हैं, लाल हो जाते हैं, जकड़न महसूस करते हैं और छूने में भी गर्म महसूस होते हैं। तो अब हम कुछ गठिया के तथ्यों के बारे में बात करते हैं। गठिया यानी आर्थराइटिस, इसको हम inflammation of one or more joints भी कहते हैं। जैसे मैंने आपको बताया रूमेटॉइड आर्थराइटिस में इन्फ्लामेशन होती है। इसके लक्षण है दर्द, जकड़न, जॉइंट्स की मूवमेंट पूरी ना हो पाना। गठिया किसी भी वर्ग के व्यक्ति या महिला को प्रभावित कर सकता है, चाहे वो पुरुष है, महिला है, चाहे वो किसी भी उम्र के हैं, चाहे वो बच्चे हैं। कुछ प्रकार के गठिया बच्चों को भी प्रभावित करते हैं। ऑस्टियोआर्थराइटिस और रूमेटॉइड आर्थराइटिस जो मैंने अभी आपको बताए, ये सबसे common type of two arthritis हैं जो हम रूटीनली ओपीडी में देखते हैं। और अर्ली और एक्यूरेट डायग्नोसिस यानी कि जल्दी और सटीक डायग्नोसिस करने से हम जॉइंट्स के अंदर फर्दर डैमेज को रोक सकते हैं।
लगभग सौ से भी ज़्यादा प्रकार के गठिया जाने गए हैं। कुछ बहुत कॉमन है जैसे कि ऑस्टियोआर्थराइटिस और रूमेटॉइड आर्थराइटिस, और कुछ काफ़ी रेयर हैं जो कॉमनली नहीं देखे जाते, पर हर गठिया ऑस्टियोआर्थराइटिस और रूमेटॉइड आर्थराइटिस नहीं होता है। ये सिर्फ कॉमन टाइप्स ऑफ आर्थराइटिस हैं जो हम यूजुअली देखते हैं। इसके अलावा जो अन्य कॉमन आर्थराइटिस हैं वो ये तीन हैं। एक जिसको सोरियाटिक आर्थराइटिस भी कहा जाता है। सोरियाटिक आर्थराइटिस लग उन लोगों को प्रभावित करता है जिनको स्किन का एक ऑटो इम्यून डिजीज होता है जिसे सोरियासिस कहते हैं। सोरियासिस के अंदर स्किन के अंदर छिलके या रेडनेस जैसे निशान आते हैं, जैसे आप इस पिक्चर में हाथ पर देख सकते हैं। ये निशान आमतौर पे जॉइंट की बाहरी सतह पर देखे गए हैं, जैसे कि हाथ के इधर, बाजू के इधर, घुटनों और पाँव के आगे की तरफ। पर ये जॉइंट, ये बॉडी के कोई भी हिस्से में हो सकता है। ये सर के अंदर भी हो सकता है, कान के पीछे भी हो सकता है। तो ये जो सोरियासिस की स्किन की ऑटो इम्यून बीमारी है, इसके साथ होने वाले आर्थराइटिस को सोरियाटिक आर्थराइटिस कहा जाता है। रूमेटॉइड आर्थराइटिस की तरह ही ये भी एक इन्फ्लामेटरी आर्थराइटिस है, किसी भी उम्र में प्रभावित कर सकता है और शरीर का कोई भी जॉइंट इससे अफेक्ट हो सकता है, चाहे वो आपकी उंगली हो, चाहे घुटना हो, चाहे आपकी स्पाइन हो, चाहे आपकी गर्दन की या कमर की हड्डियां हो, वो भी सोरियाटिक आर्थराइटिस में इफेक्ट हो सकती हैं। उसके बाद हम चलते हैं ankylosing spondylitis. Ankylosing spondylitis males में यानी पुरुषों में थोड़ा ज़्यादा कॉमन है महिलाओं के मुकाबले। ये भी 20 से 40 से 45 साल की उम्र में शुरू होता है और ये कमर दर्द से शुरू होता है। पर हर कमर दर्द एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस हो ऐसा नहीं है। कमर दर्द अपने आप में बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस कुछ पर्टिकुलर कमर दर्द के जो लक्षण होते हैं उन्हीं को एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस बोला जाता है। जैसे कि अगर आपका कमर का दर्द रात को सोने के बाद ज़्यादा हो, सुबह उठने के समय कमर के अंदर काफ़ी ज़्यादा जकड़न हो, एक्सरसाइज करने से कमर का दर्द इम्प्रूव हो जाए और पेन किलर गोली खाने से कमर के दर्द में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हो, तो ये कुछ ऐसे लक्षण हैं जो एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस के डायग्नोसिस की तरफ हमें पॉइंट कर सकते हैं। बट इसका डायग्नोसिस कंफर्म करने के लिए आपको अपने रूमेटोलॉजिस्ट से मिलना ज़रूरी है। हर कमर दर्द एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस नहीं होता है। फिर एक अलग तरह का आर्थराइटिस है जिसे रिएक्टिव आर्थराइटिस कहा जाता है। रिएक्टिव आर्थराइटिस का मतलब है कि शरीर में कहीं आपके कोई इन्फेक्शन हुआ, कॉमनली यूरिन में इन्फेक्शन या पेट का इन्फेक्शन जैसे कि दस्त या डिसेंट्री, और उसके ठीक होने के कुछ दिन या कुछ हफ्ते बाद कोई जॉइंट के अंदर सूजन और दर्द होना, उसको रिएक्टिव आर्थराइटिस कहा जाता है।
रिएक्टिव आर्थराइटिस आमतौर पे आ, हमारे पाँव के ज़्यादा जॉइंटों को प्रभावित करता है, जैसे कि घुटने, एंकल यानी टखने और पाँव के अंगूठे। ये वाले जॉइंट ऊपरी शरीर के जॉइंटों से ज़्यादा प्रभावित होते हैं रिएक्टिव आर्थराइटिस में। अब गठिया के लक्षण हमने कुछ तो बात कर लिए, इसके अंदर मैं थोड़ा डिटेल में बताता हूँ। जो जॉइंट में इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस है वो जॉइंट लाल हो सकता है क्योंकि उसमें ब्लड सप्लाई ज़्यादा है, उसमें सूजन हो सकती है क्योंकि जॉइंट की झिल्ली और जॉइंट के अंदर जो हमने साइनोवियल फ्लूइड की बात की थी उसकी मात्रा बढ़ने की वजह से जॉइंट में टेंडरनेस हो सकती है। अब टेंडरनेस जॉइंट पेन से अलग कैसे है? टेंडरनेस का मतलब है जॉइंट को दबाने से दर्द महसूस होना। जॉइंट टेंडरनेस का मतलब है अगर आपके डॉक्टर आपका जॉइंट चेक करने के लिए जॉइंट प्रेस कर रहे हैं, वो दर्द महसूस होने को जॉइंट टेंडरनेस कहा जाता है। जोड़ों में गर्माहट महसूस होना, क्योंकि जॉइंट्स के अंदर ब्लड सप्लाई बढ़ गई है तो जॉइंट छूने में बाकी जॉइंट के या बाकी आसपास की स्किन से ज़्यादा गर्म महसूस होते हैं। लंगड़ा कर चलना, वजन डालने में दर्द महसूस होना और लॉकिंग ऑफ जॉइंट, यानी कि ऐसा लगता है कि जॉइंट जकड़ गया है, लॉक हो गया है, मूवमेंट करने में बहुत दिक्कत हो रही है, खोलने के अंदर काफ़ी तकलीफ महसूस हो रही है। ये तो हो गए गठिया के वो लक्षण जो जॉइंट्स के अंदर देखे जाते हैं। जो भी हमने ऑटो इम्यून आर्थराइटिस जैसे कि rheumatoid arthritis, psoriatic arthritis, ankylosing spondylitis और रिएक्टिव आर्थराइटिस, ये जो कॉमन इन्फ्लामेटरी आर्थराइटिस हमने बात की है, ये सिर्फ जॉइंट्स तक सीमित बीमारी नहीं है। इसके अंदर इसके अंदर आपके शरीर के और अंगों के अंदर भी असर पड़ सकता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये बीमारियां ऑटो इम्यून है, तो जो इम्यून सिस्टम है वो जॉइंट्स के अंदर डैमेज करने के अलावा शरीर के और अंगों को भी प्रभावित कर सकता है और लक्षण भी दे सकता है। जैसे कि कई बार अक्सर लोग बताते हैं जिन्हें रूमेटॉइड है या रिएक्टिव आर्थराइटिस या सोरियाटिक आर्थराइटिस है कि उन्हें हल्का बुखार जैसा लगता है, बट थर्मामीटर में चेक करें तो बुखार आता नहीं है। कहीं शरीर में कोई गिल्टी गांठ जैसा सूजन महसूस करना, जिसको लिम्फ नोड भी कहते हैं, जब भी इन्फ्लामेशन होती है तो ये लिम्फ नोड्स के अंदर सूजन आ सकती है। वजन का कम होना, ये बहुत ही कॉमन लक्षण है जब आर्थराइटिस, इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस दवाइयों से कंट्रोल नहीं है। इसके अलावा फटीग और थकान, ये बहुत ही कॉमन सिम्टम है और डिफिकल्ट टू ट्रीट है। जो लोग रूमेटॉइड आर्थराइटिस या अन्य प्रकार के इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस से ग्रस्त हैं, वो ये बात अच्छे से समझ रहे होंगे कि थकान एक ऐसी चीज़ है जो कि जोड़ों का दर्द और सूजन ठीक होने के बाद भी रहती है, और इसको किसी दूसरे व्यक्ति को समझाना बहुत मुश्किल है कि वो क्यों इतनी थकान महसूस कर रहे हैं।
मेडिकल साइंस में भी कई ट्रीटमेंट और कई चीज़ें ट्राई की गई हैं, पर सबसे इफ़ेक्टिव चीज़ फटीग और थकान को मिटाने के लिए जो देखी गई है वो है एक्सरसाइज। एक्सरसाइज के बारे में मैं डिटेल में बाद में ही बात करूंगा, पर अगर आप थकान और फटीग महसूस करते हैं तो एरोबिक एक्सरसाइज आपके लिए फटीग से लड़ने का सबसे इम्पॉर्टेंट हथियार हो सकता है। अंदरूनी अंगों अंगों के अंदर एबनॉर्मेलिटी आना, जैसे कुछ लोगों को पता होगा कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस लंग्स को भी प्रभावित कर सकता है, किडनीज को भी प्रभावित कर सकता है। ऐसे ही एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस हमारी किडनीज को अफेक्ट कर सकता है और हमारी जो सर्वाइकल स्पाइन है, अगर एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस में उसमें ज़्यादा दिक्कत हो तो वहाँ पर ब्रेन के निचले पार्ट पर दबाव पड़ सकता है। ऐसे ही अलग अलग प्रकार की गठिया कोई पर्टिकुलर अंदरूनी अंग के ऊपर भी प्रभाव डाल सकते हैं, इसीलिए टाइम टू टाइम आपका रेगुलर चेकअप करना बहुत ज़रूरी है देखने के लिए कि कोई अंदरूनी अंग इस गठिया से प्रभावित तो नहीं है, और अगर ऐसा देखा जाता है तो ट्रीटमेंट से उसको आराम से कंट्रोल किया जा सकता है। और कई लोग बोलते हैं हमें जॉइंट पेन ठीक होने के बाद भी हर समय अस्वस्थ सा महसूस होता है। इसके पीछे कई पेशेंट्स के अंदर डिप्रेशन जैसे symptoms भी देखे हैं, क्योंकि कई प्रकार के गठिया लंबे टाइम तक चलने वाली तकलीफ है और कुछ लोग इस दिक्कत से परेशान होकर हमेशा इस चीज़ को सोचने की वजह से डिप्रेशन जैसी चीज़ का भी शिकार हो, हो सकते हैं। तो इसीलिए इस चीज़ को भी देखना और एड्रेस करना बहुत ज़रूरी है। जैसे मैंने बताया पहले भी कि गठिया किसी भी उम्र में असर कर सकता है, तो ये चीज़ हमें भूलनी नहीं है। हमें ये नहीं सोचना है कि बच्चे को या यंग एडल्ट को ये नहीं हो सकता। आर्थराइटिस इतनी कॉमन बीमारियां नहीं हैं जैसे कि ब्लड प्रेशर या शुगर, पर ये किसी भी उम्र में अफेक्ट कर सकता है, इसीलिए उसको इग्नोर ना करें अगर इनमें से कुछ भी लक्षण आप महसूस कर रहे हैं तो। अब हम आते हैं अपनी मेन डिस्कशन पे, जो है कि सर्दियों में जो गठिया की दिक्कत है, जोड़ों की दर्द, सूजन, जकड़न है, वो क्यों बढ़ जाती है। तो इसके लिए कुछ चार पांच कारण हमें पता है। जो हमारी नसें हैं, नर्व्स यानी कि नाड़ियाँ, जो ठंडे गर्म को महसूस करती हैं, वो ज़्यादा सेंसिटिव हो जाती हैं पेन के प्रति। अगर आपको जॉइंट पेन या आर्थराइटिस नहीं है तो भी आपने देखा होगा कि सर्दी के टाइम पे जो चोट लगती है उसका दर्द बहुत ज़्यादा होता है। मतलब आप सो आपको ऐसा लगता है कि पेन जितना गर्मी में चोट लगने से महसूस हो उससे कई ज़्यादा महसूस हो रहा है। उसका कारण यह है कि हर व्यक्ति में सर्दी में हमारी नर्व्स जो हैं वो ज़्यादा सेंसिटिव हो जाती हैं। ठंडे टेम्परेचर की वजह से जो ब्लड वेसल हैं, रक्त वाहिकाएं हैं, वो सिकुड़ जाती हैं, जिसकी वजह से ब्लड सर्कुलेशन हाथों और पाँव में कम हो जाता है, इसीलिए जॉइंट्स पेन बढ़े हुए महसूस हो सकते हैं। आपने देखा होगा कि जिन लोगों को मांसपेशियों में तनाव या ऐंठन हो जाती है, वो लोग अक्सर बोलते हैं कि सर्दियों में दिक्कत बढ़ जाती है क्योंकि हमारी मसल्स कोल्डर टेम्परेचर में ज़्यादा स्पेज़म महसूस करती हैं। उसके अलावा विटामिन डी की कमी भी एक कारण हो सकता है। विटामिन डी सनलाइट के एक्सपोजर से आ, हमारी स्किन के अंदर बनता है, हम में से कई लोग ये बात जानते हैं, और सनलाइट एक्सपोजर कम होने की वजह से विटामिन डी की कमी सर्दियों में ज़्यादा हो जाती है। ये भी एक कारण हो सकता है। अब हम बात करते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो आज हम मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि अगर आपको आर्थराइटिस है और सर्दी में आपकी ये दिक्कत बढ़ जाती है तो आप इसके लिए क्या कर सकते हैं। ये सारी की सारी चीज़ें मेडिसिन्स के बारे में बात नहीं कर रही हैं, एक्सेप्ट जो मैंने यहाँ पे दवाइयों के कुछ नाम लिखे। इसके अलावा सारी की सारी चीज़ें आपके डेली रूटीन में आपके अपने हाथ में हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट है ड्रेस वार्मली, यानी कि आप अपने शरीर को अच्छे से ढक के रखें, कवर करके रखें और ठंड से बचाएं। ऐसा देखा गया है कि लेयर्स में कपड़े पहनना ज़्यादा इफेक्टिव है बजाय सिंगल स्वेटर डालने के, यानी कि अगर आप दो पतले स्वेटर डालेंगे तो वो ज़्यादा इफेक्टिव है एक स्वेटर या एक कोट या एक शॉल के। ऐसा क्यों? क्योंकि जो मल्टीपल लेयर्स होती हैं उसके बीच में हवा ट्रैप हो जाती है, एयर ट्रैप हो जाती है, और जो एयर है वो एक बैड कंडक्टर ऑफ हीट है, यानी कि जो हवा आपके दो स्वेटर की लेयर के बीच में फंस गई वो आपके शरीर की हीट को बाहर नहीं जाने देगी। इसीलिए दो लेयर में ड्रेस करना इम्पॉर्टेंट है और ये आपको सर्दी से बचाने में बहुत सहायक साबित हो सकता है। सेकंड इंपॉर्टेंट है अपने आप को हाइड्रेट करें। सर्दियों में वैसे भी जो पानी की प्यास है वो कम हो जाती है और हम रेगुलर टाइम से पानी पीना भूल जाते हैं, इसकी वजह से खासकर बुजुर्गों में डिहाइड्रेशन हो सकता है। डिहाइड्रेशन भी एक कारण हो सकता है मसल्स में ऐंठन और जॉइंट पेन बढ़ने के पीछे, तो आप अपना रेगुलर हाइड्रेशन को अच्छे से मेंटेन करें। वजन कम करें। अगर वजन नहीं कम कर पा रहे हैं तो कोशिश करें वजन ना बढ़े, क्योंकि सर्दियों में डाइट पैटर्न चेंज हो जाता है, फैट इंटेक ज़्यादा बढ़ जाता है और एक्सरसाइज कम हो जाती है, बाहर टहलना कम हो जाता है और घर पे बैठे बैठे डाइट इंटेक ज़्यादा होने की वजह से वेट बढ़ जाता है। अब वेट बढ़ने से चाहे ऑस्टियोआर्थराइटिस हो जो कि ऑलरेडी वजन से होने वाला गठिया है, या रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो जिसके अंदर हर जॉइंट के अंदर सूजन जकड़न होती है, आपका जो जॉइंट पेन है अगर आपका वजन बढ़ रहा है तो जॉइंट पेन भी बढ़ सकता है। रेगुलर एक्सरसाइज करें। अगर आप बाहर नहीं जा पा रहे हैं ठंड की वजह से, आपकी रूटीन इवनिंग या मॉर्निंग वॉक अफेक्ट हो रही है, तो आप घर के अंदर ही व्यायाम करने का अरेंजमेंट करें। आप इंडोर साइकिलिंग कर सकते हैं, जो कि जिम वाली जो स्टेशनरी साइकिल होती है वो, आप ट्रेडमिल यूज़ कर सकते हैं, या आप अपने घर के अंदर ही रेगुलर एक्सरसाइज कर सकते हैं, घर के अंदर ही वॉकिंग कर सकते हैं।
ठंडी चीज़ों को अवॉइड करें। ठंडी चीज़ों को अवॉइड करने का रीज़न ये है कि अगर आप ठंडी चीज़ ले रहे हैं तो उससे आपका कोर बॉडी टेम्परेचर कम होता है और वही सब प्रॉब्लम्स हो सकती हैं जो ठंड से हमने अभी डिस्कस करी। तो गुनगुना पानी ही पिएं और गर्म चीज़ें ज़्यादा सेवन करें, ठंडी चीज़ें ना लें। विटामिन डी को सप्लीमेंट ज़रूर करें। विटामिन डी बोन हेल्थ के लिए, मसल हेल्थ के लिए और बहुत सारे बॉडी के नॉर्मल फंक्शन के लिए बहुत ज़रूरी है और इसको रेगुलर तरीके से लेना ज़रूरी है। ऐसा इसलिए भी ज़रूरी है कि अगर आपको विटामिन डी की कमी है तो जो सनलाइट एक्सपोजर से हमें विटामिन डी मिल रहा है वो अकेला विटामिन डी की कमी को पूरा करने के लिए काफ़ी नहीं है। आपको विटामिन डी एक्सटर्नली लेना पड़ेगा। ये और भी ज़रूरी है क्योंकि डाइट के अंदर कुछ non vegetarian sources of diet के अंदर तो आपका विटामिन डी मिलता है, बट वेजिटेरियन डाइट में विटामिन डी नहीं मिल पाता है जो हमारी बॉडी को रिक्वायरमेंट है। इसीलिए विटामिन डी को अलग से सप्लीमेंट करना ज़रूरी होता है। अपना सर्दी में ध्यान रखें, कोशिश करें कि आपके आसपास का एनवायरनमेंट सेफ हो। जिन लोगों को <clears throat> बैलेंस की प्रॉब्लम है वो ये ध्यान रखें कि वो घर में अपने वॉशरूम में, बाथरूम में स्लिप ना हो, गिरे ना, चोट ना लगे। उसके अलावा ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स एक नेचुरल ऐसी चीज़ है जो कि एंटी इन्फ्लामेटरी है। इसके <coughs> सॉरी इसके कैप्सूल्स भी अवेलेबल है मार्केट में, पर omega three fatty acid diet में भी कई चीज़ों में देखा गया है, जैसे कि एवोकाडो जो कि हमारी कंट्री में इतना कॉमन नहीं है, बट हमारे कंट्री में वॉलनट यानी कि अखरोट, बादाम और soybean, flax seeds, chia seeds, ये सब चीज़ें बहुत आसानी से अवेलेबल हैं। ये सब omega three fatty acid rich है। अगर आप रेगुलरली इनको अपनी डाइट में यूज़ करेंगे तो आपको डेफिनेटली उसका फ़ायदा मिलेगा। नॉन वेजिटेरियन डाइट में ये फिश में देखा गया है, सैलमन में देखा गया है और सी फूड में देखा गया है। तो आप अगर नॉन वेजिटेरियन डाइट लेते हैं तो आप ओमेगा थ्री फैटी एसिड वहाँ से भी प्राप्त कर सकते हैं। पेन किलर का सही तरीके से इस्तेमाल करें। कुछ पेन किलर दवाइयाँ ऐसी होती हैं जो ब्लड प्रेशर और किडनी के लिए सेफ है, वो उन पे बुरा प्रभाव नहीं डालती। और कुछ पेन किलर ऐसी होती हैं जो शुगर, बीपी या किडनी पेशेंट्स को नहीं लेनी चाहिए या कम लेनी चाहिए। <clears throat> तो इसकी जानकारी आप अपने रूमेटोलॉजिस्ट से डिस्कस कर सकते हैं कि अगर हमें कभी पेन ज़्यादा बढ़ता है तो हम उस समय कौन सी दवाई एसओएस यानी कि ज़रूरत पड़ने पर यूज़ करें। बॉडी मसाज या लोकल हीट therapy भी बहुत इफेक्टिव हो सकती है। सपोज कोई एक ही ऐसा जॉइंट है जो सर्दी में आपको ज़्यादा परेशान कर रहा है, जैसे कि अगर आपको शोल्डर के अंदर ज़्यादा दिक्कत है तो आप उसकी जेंटल ऑयल मसाज कर सकते हैं, उसके ऊपर हीटिंग पैड लगा सकते हैं, हॉट बॉटल लगा सकते हैं। यही चीज़ आप कमर पे भी कर सकते हैं, पर ध्यान रखिए कि ये आप सुपरविजन और गाइडेंस में ही करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा हीट भी स्किन या जॉइंट्स के लिए अच्छी नहीं होती है। ये मैं स्लाइड इसलिए डाली है कि अक्सर लोग हमसे पूछते हैं कि हम कैल्शियम लें या ना लें, हम कैल्शियम लें तो हम कितना लें, हमें कैल्शियम की टैबलेट लेनी ज़रूरी है या हम कुछ और कर सकते हैं। तो अगर आप ध्यान देंगे तो मैंने यहाँ लिखा है कैल्शियम की डेली रिक्वायरमेंट हज़ार मिलीग्राम से 1200 मिलीग्राम पर डे होती है। और ये कॉमन चीज़ें हैं हमारी डाइट में जो हम डेली ले सकते हैं और इनमें कितना कैल्शियम होता है ये भी लिखा है। मैं पर्सनली ये मानता हूँ कि अगर आप नेचुरल कैल्शियम लेते हैं तो वो बेस्ट है। आपको आर्टिफिशियल कैल्शियम टैबलेट्स अगर अवॉइड की जा सकती हैं तो बेस्ट है। नेचुरली एक कप दूध के अंदर 300 मिलीग्राम कैल्शियम होता है, एक कटोरी दही में 300 मिलीग्राम कैल्शियम होता है और ऐसे ही हरी पत्तेदार सब्जियों में लगभग 250 से लेके 80 मिलीग्राम तक कैल्शियम हो सकता है एक से डेढ़ कप क्वांटिटी में। तो अगर आपकी रिक्वायरमेंट 1000 मिलीग्राम पर डे है तो आप दो गिलास दूध, एक कटोरी दही या कुछ पनीर साथ में और हरी पत्तेदार सब्जी और नट्स ले रहे हैं तो आपको अलग से कैल्शियम लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कैल्शियम डाइट की हर चीज़ में नहीं मिलता है और अगर आपको इस प्रकार का कोई भी आर्थराइटिस है जो हमने अभी बात की है तो आपकी बोन हेल्थ के लिए dietary supplementation of calcium important है। इसीलिए आपको फोकस करके अपनी डाइट में इन चीज़ों को बढ़ाना चाहिए ताकि आपको अलग से कैल्शियम ना लेने की ज़रूरत पड़े। कुछ लोग बोलते हैं कि उन्हें दूध टॉलरेट नहीं होता है, खासकर ओल्ड एज में, कि दूध से इनटॉलरेंस है। कुछ लोगों को कुछ प्रकार के फूड से एलर्जी है और कुछ लोग कहते हैं कि दही खाने से हमें जोड़ों में दर्द या जकड़न बढ़ता है। अगर ऐसा कुछ सीन है तो फिर हम कैल्शियम को जो आपका रिक्वायरमेंट है उसमें से कुछ पार्ट को टैबलेट की फॉर्म में दे सकते हैं और कुछ पार्ट को डाइट की फॉर्म में फिर भी कवर कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि क्या-क्या ट्रीटमेंट और मेडिसिन हैं। बहुत ही ब्रीफ में हम बात करेंगे। फिजिकल therapy बहुत इंपॉर्टेंट है। फिजिकल therapy का मतलब है आपको अपना जॉइंट्स का रेगुलर एक्सरसाइज करना ताकि उनके अंदर स्टिफनेस और जकड़न ना बढ़े। रेगुलर रूटीन एक्सरसाइज करना ताकि आप फिट रहें, आपका बीपी शुगर कंट्रोल रहे, आपका वेट ना बढ़े और आपकी मसल स्ट्रांग हो।
पैराफिन वैक्स डिप ये कुछ ऐसी लोकल थेरेपीज हैं जो कि एक्यूट पेन में आपको मदद कर सकती हैं। उसके अलावा जो भी मेडिसिन यहाँ पे मेंशन्ड हैं ये उन ग्रुप की मेडिसिन हैं जो कि हम आर्थराइटिस की ट्रीटमेंट में यूज़ करते हैं। मैंने इनका नाम सिर्फ आपको इनकी अवेयरनेस बढ़ाने के लिए दिया है। इनको आप विदाउट गाइडेंस, विदाउट प्रिस्क्रिप्शन ना लें, क्योंकि बिना गाइडेंस के ये आपको कुछ नुकसान भी दे सकती है। और अंत में सर्जिकल ऑप्शन है। सपोज आपका नी जॉइंट ऑस्टियोआर्थराइटिस से बहुत ज़्यादा डैमेज है कि एक्सरसाइज, वेट लॉस, medicine से वो इम्प्रूव नहीं हो रहा है, तो जॉइंट रिप्लेसमेंट एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है आज के टाइम पे। जॉइंट रिप्लेसमेंट बहुत ही सेफ है, इसका कॉस्ट भी अब आजकल काफ़ी कम है पिछले कुछ सालों के मुकाबले, और जो इम्प्लांट लगाए जाते हैं उनकी लाइफ भी काफ़ी अच्छी है। तो अगर आपका जॉइंट पेन परसिस्टेंट है, आपकी रूटीन लाइफ को अफेक्ट कर रहा है, कॉन्टिन्यूस पेन है, तो आप इसको डेफिनेटली एक ट्रीटमेंट ऑप्शन की तरह कंसिडर कर सकते हैं। अब थोड़ा सा ब्रीफ बताएंगे कि हम लोग मैनेजमेंट ऑफ आर्थराइटिस कैसे करते हैं। ये बताने का मकसद ये है कि आ, मैं ऐसा मानता हूँ कि जो व्यक्ति या पेशेंट इस गठिया से ग्रस्त है, अगर वो ये चीज़ समझेगा कि हम आर्थराइटिस के मैनेजमेंट कैसे कर रहे हैं, तो वो लोग हमारे साथ डिसीजन कॉमन ले सकते हैं। जब आप ये समझेंगे कि हमारा ट्रीटमेंट का गोल क्या है, ट्रीटमेंट का आउटकम हम क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो ट्रीटमेंट का आउटकम और अच्छा होता है। मैंने अपनी ओपीडी में देखा है, अगर आप पेशेंट को डिटेल में बताएं कि हम क्या करना चाहते हैं और क्यों करना चाहते हैं, तो पेशेंट की अंडरस्टैंडिंग बहुत बेहतर हो जाती है और वो लोग ये पूरी चीज़ समझते हैं और उसके अंदर ट्रीटमेंट छोड़ने का या ट्रीटमेंट के साइड इफेक्ट से घबराने का ये सब चीज़ें नहीं रहती हैं। तो अर्ली डायग्नोसिस बहुत इंपॉर्टेंट है। जितनी जल्दी हम डायग्नोस करके ट्रीटमेंट करेंगे, आगे जाके जॉइंट्स की प्रॉब्लम उतनी ही कम होगी, जॉइंट में डैमेज उतनी ही कम होगी। जॉइंट प्रोटेक्शन का भी यही मकसद है कि अर्ली डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट। डिजीज मॉडिफिकेशन का मतलब है कि मॉडर्न medicine में कई ऐसी दवाइयाँ उपलब्ध हैं जो देने से जो आपके आर्थराइटिस का नेचुरल कोर्स रहता, यानी कि नेचुरली अगर हम ट्रीट नहीं करते वो कैसा रहता, तो ये दवाइयाँ उस कोर्स को पूरी तरह बदल सकती हैं और इसको नेचुरल कोर्स को चेंज कर सकती हैं। अर्ली एंड अग्रेसिव ट्रीटमेंट, अगर आपका आर्थराइटिस अग्रेसिव है, यानी कि जोड़ों में दर्द, सूजन, जकड़न बहुत ज़्यादा है, आपको जोड़ों के अलावा अदर और लक्षण भी हैं जैसे कि वजन कम होना, बुखार, तो अग्रेसिव ट्रीटमेंट यानी कि स्टार्टिंग से ही अच्छी दवाई देने से आपका जो जॉइंट का आर्थराइटिस है उसे कंट्रोल किया जा सकता है। और पेन रिलीफ तो सारे प्रकार के आर्थराइटिस का सबसे इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है ट्रीटमेंट का कि सबसे ज़रूरी है पेशेंट को दर्द से राहत मिले, उसके लिए पेन किलर ग्रुप की दवाइयाँ भी उपलब्ध है, एंटी इन्फ्लेमेटरी भी उपलब्ध है। पर जब हम आर्थराइटिस की दवाइयाँ यूज़ करते हैं और आर्थराइटिस कंट्रोल हो जाता है, तब इन दवाइयों को लेने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। और फिजियोथेरेपी मैंने आपको बता ही दिया कि रेगुलर एक्सरसाइज और वजन ना बढ़ने देना, जॉइंट की फ्लेक्सिबिलिटी मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। <clears throat> मैनेजमेंट में रेगुलर फॉलोअप बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो हम जॉइंट की दवाइयाँ इस्तेमाल करते हैं उनके साथ रेगुलर जांचें होना ज़रूरी हैं। रेगुलरली हमें चेक करना ज़रूरी है कि आर्थराइटिस की वजह से आपके जॉइंट्स में डैमेज तो बढ़ नहीं रहा है, ये इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा डिसेबिलिटी को ओवरकम करने के लिए क्या किया जा सकता है? अगर कोई एक पर्टिकुलर जॉइंट बहुत ज़्यादा सूजा है, बहुत ज़्यादा तकलीफ में है, तो वो आगे जाकर प्रॉब्लम कर सकता है, आगे जाकर उस जॉइंट की मूवमेंट खराब हो सकती है, जैसे कि नी जॉइंट में हम अक्सर देखते हैं। एक छोटा सा इंजेक्शन लगाने से जो नी जॉइंट की दिक्कत है उसको हम रोक सकते हैं, उसके आगे डिसेबिलिटी को हम रोक सकते हैं। पेशेंट सपोर्ट ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अनफॉर्चुनेटली हमारी कंट्री में पेशेंट सपोर्ट ग्रुप्स का बहुत ज़्यादा प्रचलन नहीं है। कई पेशेंट सपोर्ट ग्रुप्स एग्जिस्ट करते हैं और वो बहुत ही बढ़िया काम कर रहे हैं, पर पेशेंट सपोर्ट ग्रुप का जो मेन मकसद है वो ये है कि सेम बीमारी के लोग <clears throat> आपस में आकर मिलें और एक दूसरे के साथ अपनी स्टोरीज को शेयर करें और एक दूसरे के साथ अपने एक्सपीरियंस को बांटें। जब आप एक ऐसे व्यक्ति से मिलते हैं जो उसी प्रॉब्लम से जूझ रहा है जो आपको है और वो अपनी स्टोरी बताता है, तो आपको एक बहुत इंस्पिरेशन और आपको एक बहुत सहायता महसूस होती है। आपको ये महसूस नहीं होता कि मैं अकेला हूँ, आपको ये पता चलता है कि मेरी बीमारी से जूझ रहे और लोग भी हैं और वो उस चीज़ से गुजर चुके हैं जिसमें मैं अभी हूँ। तो वो जब अपनी स्टोरी दूसरे लोगों से शेयर करते हैं तो उससे बहुत साइकोलॉजिकल बेनिफिट हो और पेशेंट लोग एक दूसरे को कही हुई बात से <coughs> बहुत ज़्यादा प्रोत्साहित फील करते हैं। तो ये एक बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो मैं सोचता हूँ कि आज के टाइम में हमारे देश में इसकी बहुत ज़रूरत है। Repair of damage joint by various methods, जैसे कि मैंने आपको बताया कि सर्जिकल करेक्शन <clears throat> एक तरह का ऑप्शन हो सकता है अगर जॉइंट में बहुत ज़्यादा डैमेज हो, और फैमिली काउंसलिंग।
ये एक बहुत ज़रूरी इशू है। जब भी मैं कोई पेशेंट को आर्थराइटिस की दवाई स्टार्ट करता हूँ, I make sure कि उनकी फैमिली का कोई और बंदा वो ये बात समझे, वो ये बात भी समझे कि <clears throat> जो जॉइंट की तकलीफ पेशेंट को है उससे उनको कितना प्रभाव पड़ रहा है, क्योंकि फैमिली मेंबर्स वो चीज़, वो पेन समझ नहीं पाते कभी-कभी और पेशेंट से एक्सपेक्ट करते हैं कि अरे आप तो घर में कुछ काम ही नहीं कर रहे, आप सुबह उठने में देरी कर रहे हो। पर पेशेंट की तकलीफ हम ये बात समझते हुए फैमिली को समझाते हैं कि इस प्रकार के गठिया में <clears throat> सुबह के समय जकड़न होती है, जोड़ों में दर्द होता है, चलना और काम करना मुश्किल हो सकता है, इसीलिए उसको फैमिली का सपोर्ट चाहिए। ये बहुत ही ज़रूरी है। तो आज ये दो चीज़ों पे मैं बहुत बहुत इंपॉर्टेंस प्लेस कर रहा हूँ, एक तो पेशेंट सपोर्ट ग्रुप और दूसरा फैमिली काउंसलिंग, क्योंकि बैकअप सपोर्ट पेशेंट के लिए बहुत ज़रूरी है। कोई भी पेशेंट जो आर्थराइटिस सफ़र करते हैं उनके आसपास के लोगों को और फैमिली को ये बात समझना बहुत ज़रूरी है कि ये कैसी दिक्कत है और इससे कैसे हमें लड़के उससे बाहर निकलना है। <clears throat> एक्सरसाइज के बारे में हमने थोड़ी सी बात की थी। अब मैं आपको बताऊंगा कि एक्सरसाइज क्यों इंपॉर्टेंट है। प्रॉपर तरह से एक्सरसाइज करने से जो जोड़ों का दर्द है वो एक्चुअल में कम हो सकता है, जोड़ों में ब्लड सप्लाई भी बढ़ सकती है। एक्सरसाइज करने से बोन्स में कैल्शियम और विटामिन डी ज़्यादा अच्छे से जमा होते हैं और हड्डियां बहुत मजबूत होती हैं और ऑब्वियसली जो जॉइंट का फंक्शन है और स्टिफनेस है वो भी बेहतर होता है। <clears throat> अगर कोई जॉइंट सूजा है और दर्द है, जकड़न है, उस समय आपको अपनी एक्सरसाइज करनी ज़रूरी है, ऐसा नहीं है। तो इसीलिए अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें बिफोर स्टार्टिंग एक्सरसाइज। और अगर आप एक्सरसाइज ऑलरेडी कर रहे हैं, आपको जॉइंट में कुछ तकलीफ बढ़ रही है, तो भी आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें कि क्या एक्सरसाइज से कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है। इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये प्रॉपर एडवाइस और गाइडेंस के अंदर ही की जाए। अब हम बात करते हैं <clears throat> पेन किलर और एंटी इन्फ्लेमेटरी। मैंने आपको शुरुआत में भी कहा था कि कुछ दवाइयां हैं जो आप एसओएस बेसिस पे यूज कर सकते हैं, यानी कि जब आपको पेन की दिक्कत ज़्यादा हो तब। आ, कुछ दवाइयों के सीरियस साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे कि पेट में अल्सर होना या किडनी डैमेज होना। इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप जो दवाई पेन के लिए एसओएस या ज़रूरत होने पे यूज़ कर रहे हैं वो आपके डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब की हो और वो सही डोज में आप लें, उसको ज़रूरत से ज़्यादा ना लें ताकि उस दवाई से आपको कोई नुकसान ना हो। <clears throat> आपको जो ओवर द काउंटर दवाइयाँ मिलती, यानी कि आप सीधा फार्मासिस्ट या केमिस्ट के पास गए और आपने बोला जी मुझे कोई दर्द की दवाई दे दीजिए, उन्होंने आपको एक पत्ता दिया, आपने खाना शुरू किया, आपको राहत मिली और वो आप खाते ही गए। ये सही तरीका नहीं है, क्योंकि पेन किलर दवाइयाँ इस हिसाब से नहीं बनी होती कि आप उन्हें लगातार खाते रहें। आर्थराइटिस को कंट्रोल करने के लिए आर्थराइटिस की दवाइयाँ अलग होती हैं, पेन किलर दवाइयाँ आर्थराइटिस का ट्रीटमेंट नहीं है। <clears throat> ये सिर्फ तभी दी जाती हैं जब आपको पेन या सूजन कम करना हो, इसीलिए इन्हें अंडर प्रॉपर गाइडेंस और एडवाइस ही यूज़ करना चाहिए। ये डेफिनेटली आपकी जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है, यानी कि आपकी जो नॉर्मल लाइफ है उसको इम्प्रूव करती हैं, बट इनका सही इस्तेमाल ज़रूरी है। अब अगर हम ये बोलें कि हम आर्थराइटिस ट्रीट नहीं करते, क्या ज़रूरत है गठिया को ट्रीट करने की? कुछ जॉइंट में हल्का डैमेज ही तो होगा। पर <clears throat> स्टडीज़ ने दिखाया है जॉइंट आर्थराइटिस को ट्रीट ना करने से जोड़ों में डैमेज होता है, परसिस्टेंट लगातार दर्द तो है ही है, जोड़ों में डैमेज भी होता है, और मृत्यु होने का रिस्क भी बढ़ जाता है आर्थराइटिस की वजह से अगर आर्थराइटिस प्रॉपरली ट्रीट ना किया जाए, और जो हमारा लाइफ स्पैन है वो भी छोटा हो सकता है। हर समय दर्द और बेचैनी और जकड़न महसूस हो सकती है, काम करने में अक्षमता भी हो सकती है अगर आपको गठिया है। इसीलिए <clears throat> इन सब चीज़ों के चलते आर्थराइटिस को ट्रीट करना बहुत ज़रूरी है। <clears throat> पर हम ऐसा क्यों करें? अगर आपको लगता है कि आर्थराइटिस की ट्रीटमेंट बहुत एक्सपेंसिव है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जो आर्थराइटिस की शुरुआती दवाएं हैं उनकी कॉस्ट पेन किलर दवाइयों से भी कम है, और आज के टाइम पे बहुत ही इफेक्टिव और असरदार दवाइयाँ उपलब्ध हैं। और <clears throat> जैसे जैसे साइंस का रिसर्च बढ़ रहा है, दवाइयों की कॉस्ट और दवाइयों की अवेलेबिलिटी भी बढ़ रही है। अगर हम आर्थराइटिस को ट्रीट नहीं करते तो इकोनॉमिक लॉस ज़्यादा है, क्योंकि काम करने की क्षमता कम है। कई लोगों को अपनी जॉब छोड़नी पड़ती है गठिया की वजह से, और अगर हम उन्हें ट्रीट करके <clears throat> उनकी जॉब में रखें तो वो देश के लिए भी और अपने लिए भी बहुत प्रोडक्टिव और एक अच्छे असेट हो सकते हैं कंट्री के लिए। गठिया की ट्रीटमेंट करने से दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट होने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि आपका दर्द, सूजन, जकड़न आपको कंट्रोल करने से आप इंडिपेंडेंट रह सकते हैं, अपने ऊपर <clears throat> स्वतंत्र रह सकते हैं। और there is definite loss of disease anxiety, यानी कि <clears throat> अगर आपका आर्थराइटिस ट्रीट करके आपको हम ठीक करें तो आर्थराइटिस से संबंधित जो भी <clears throat> एंजाइटी है, जो भी आपके मन में आ, शंका है, जो भी डाउट है, उसको भी दूर किया जा सकता है। तो इसी के साथ आज का हम सेशन ये समाप्त करते हैं। आशा करता हूँ कि ये जो टॉक है, ये जो आज हमने आपको सर्दियों के अंदर आर्थराइटिस कैसे ठीक रखें वो बताया, और उसके साथ ही आर्थराइटिस का ओवरऑल ट्रीटमेंट और आर्थराइटिस का अप्रोच जो बताया वो आपके लिए सहायक सिद्ध होगा। धन्यवाद।
Thank you. Thank you, Arya sir, for this in-depth explanation and wonderful uh, uh, suggestion on the arthritis and important aspect related to it. Uh, now, uh, मैं अभी सभी श्रोताओं से अनुरोध करता हूं कि अगर उनके पास कोई सवाल है तो वो क्यू एन ए बॉक्स में नीचे टाइप करके पूछ सकते हैं सर से। नीचे क्यू एन ए बॉक्स है, उसमें आप क्वेश्चन टाइप कर सकते हैं। Uh, sir, uh, for patient benefit, uh, till the type, we have few questions with us. Uh, is walking and running in morning a good exercise for arthritis?
Yes, definitely. Uh, this is a very, uh, <clears throat> this is a very common question which people ask me. <clears throat> देखिए, अगर आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस है, यानी कि नीज में पेन रहता है और बाकी जॉइंट आपके ठीक हैं, तो शायद रनिंग और वॉकिंग आपके लिए मुश्किल है या आप नहीं कर पाएंगे। तो ये सोच के जो लोग इस ऑस्टियोआर्थराइटिस से ग्रस्त हैं वो कहते हैं हम तो कर ही नहीं सकते और वो सब कुछ छोड़ देते हैं। वो चीज़ गलत है। अगर आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस है, नी का आर्थराइटिस है, तो आप साइकिलिंग कर सकते हैं, जो एक बहुत अच्छा सब्स्टिट्यूट है वॉकिंग और रनिंग का। पर अगर आपको नी में पेन, घुटनों में दर्द, सूजन, जकड़न नहीं है, तो आप वॉकिंग, जॉगिंग, रनिंग बिल्कुल आराम से कर सकते हैं। और बेटर रहेगा कि अगर वो एक हार्ड सरफेस पे ना हो, जैसे कि कंक्रीट पे ना करके गार्डन में, सॉइल के ऊपर, मिट्टी के ऊपर, तो वो आपके घुटनों के ऊपर ज़्यादा दबाव या प्रेशर नहीं देगा। तो जिनको नीज की प्रॉब्लम है वो साइकिलिंग करें, जिनको नीज में दिक्कत नहीं है वो walking, jogging, running soft surface पे डेफिनेटली करें।
Arya sir, एक क्वेश्चन जो पेशेंट के दिमाग में हमेशा आता है कि हम हमेशा बात करते हैं कि ये चीज हमें खाने, खाना चाहिए आर्थराइटिस के टाइम, लेकिन ऐसे कौन से पांच, चार या पांच फूड्स हैं जो आर्थराइटिस के टाइम नहीं खाएं पेशेंट्स को?
हम्म, ओके ओके एक्चुअली आपने बहुत ही सही और सटीक सवाल पूछा। ओपीडी में हर व्यक्ति जो हमारे पास आता है वो जाने के समय ये सवाल ज़रूर पूछता है कि हम क्या खाएं या क्या ना खाएं। अब इसके लिए मैं पहली चीज़ बोलूँगा, सबसे इम्पॉर्टेंट है healthy lifestyle and healthy diet, यानी कि ज़्यादा चिकनाई ना लें, ज़्यादा मीठा ना लें, ज़्यादा आर्टिफिशियल और प्रोसेस्ड फूड ना लें, नेचुरल यानी कि जो फ्रेश फ्रूट, फ्रेश वेजिटेबल्स हैं और जो नट्स हैं वो ज़्यादा लें। ये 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 जो एडवाइस है ये सबके लिए है, मतलब आपको आर्थराइटिस है चाहे नहीं है, ये एडवाइस सबके लिए है, ये आर्थराइटिस के पेशेंट के लिए भी है। तो जो चीज़ अवॉइड करनी है मैंने आपको बता दी, high fat, high sugar, processed food, artificial food. ये इसके अलावा पेशेंट्स हमें बताते हैं कि हम एक पर्टिकुलर चीज़ खाएं तो हमें ज़्यादा तकलीफ होती है। कोई बोलता है मुझे दही से होता है, कोई बोलता है मुझे ठंडे से होता है, कोई बोलता है मुझे आलू या चावल से होता है। पर ये जो चीज़ है ये हर किसी के लिए सेम नहीं है। इसीलिए कोई ब्लैंकेट एडवाइस नहीं है पेशेंट के लिए कि आपको ये चीज़ छोड़नी है, क्योंकि अगर हम लिस्ट बनाएं कि मुझे ओपीडी में आज तक कितने कितने पेशेंट्स ने क्या-क्या बोला, तो कुछ भी खाने को नहीं बचेगा। हर कोई व्यक्ति को एक पर्टिकुलर कोई चीज़ जो है वो सूट नहीं करती है, अगले दिन उसको खाने से जॉइंट पेन <clears throat> या स्टिफनेस बढ़ जाता है। तो ये तो हुआ कि आपका डाइट कैसा होना चाहिए और आपको क्या चीज़ छोड़नी चाहिए। अगर आपको कोई चीज़ लेने से लगता है कि आपको ये दिक्कत कर रही है, तो इसका बहुत ही सिंपल तरीका है, आप उसको डाइट में इंक्लूड कीजिए और फिर आप उसको चार पाँच दिन लेने के बाद उसको छोड़ के देखिए क्या आपके जॉइंट में परिवर्तन है कि नहीं है। अगर ऐसा है तो प्रोबेबली शायद वो जो खाना है आपको सूट नहीं होता, आप उसको छोड़ सकते हैं। और एंड में जो चीज़ें जॉइंट्स के लिए अच्छी हैं, <clears throat> ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स जो मैंने आपको बताया था वो नेचुरली ऐसे पदार्थ हैं जो कि जॉइंट्स के लिए, आर्थराइटिस के लिए अच्छे हैं। इनके अंदर आते हैं आलमंड्स और आपके वॉलनट यानी कि बादाम और अखरोट, <clears throat> soybean, flax seeds, chia seeds, avocado, ये सारी चीज़ें हैं जो ओमेगा थ्री फैटी एसिड में रिच हैं। इसके अलावा नॉन वेज डाइट में ये फिश और सी फूड में भी मिलता है। तो ये अगर आप अपनी डाइट में इंक्रीज करेंगे तो ये आपको डेफिनेटली आर्थराइटिस के लिए थोड़ा बेटर कंट्रोल देगा।
Rightly said, sir. Uh, sir, what precautions needs to be taken during COVID uh, pandemic for arthritis patient and looking at winter season which is coming?
Okay, a very relevant question. <clears throat> I would say uh, if you have arthritis, that doesn't mean that there is <clears throat> increased risk of getting the COVID, first of all. मतलब कि कोविड होने का खतरा आपको उतना ही है जितना एक नॉर्मल व्यक्ति को है। इसीलिए आर्थराइटिस के पेशेंट को जो भी प्रिकॉशन गवर्नमेंट नॉर्मल व्यक्ति के लिए बोल रही है वही आपको फॉलो करना है। <clears throat> वो बोल रहे हैं मास्क लगाना है, हैंड सैनिटाइज करने हैं, हाथ धोने हैं, या सोशल डिस्टेंसिंग रखनी है, या भीड़ वाली जगहों पर नहीं जाना है, ये सब आपके लिए भी उतना ही है। पर अगर आपको कोविड हो जाए और आप आर्थराइटिस की इम्यूनिटी मॉड्यूलेट करने वाली दवाइयाँ ले रहे हैं जैसे कि मेथोट्रेक्सेट या बायोलॉजिकल, तो उस केस के अंदर आपको इमीडिएटली अपने रूमेटोलॉजिस्ट से कंसल्ट करना है और वो आपकी दवाइयाँ कुछ चेंज करेंगे, कुछ स्टॉप करेंगे, कुछ नहीं ऐड करेंगे। वो डिपेंड करता है फ्रॉम पर्सन टू पर्सन कि उनको कौन से टाइप का आर्थराइटिस है और उनको कौन सी दवाई कोविड होने से पहले चल रही है। एक अच्छी बात जो मैं शेयर करना चाहूँगा, <clears throat> मेरे जितने भी पेशेंट्स हैं आर्थराइटिस के, जिनको आर्थराइटिस की दवाइयाँ चल रही हैं, उन्हें कोविड हुआ, सबको माइल्ड ही हुआ और सब लोग रिकवर हो चुके हैं। कुछ लोग रिकवर हो रहे हैं और कुछ लोग रिकवर हो चुके हैं। तो किसी के अंदर भी सीरियस कॉम्प्लिकेशन या सीरियस बीमारी, निमोनिया या किसी में भी कोई डेथ नहीं देखी गई है। पर इसका मतलब ये नहीं है कि हम लापरवाह हो जाएं, इसीलिए हमें प्रिकॉशन सारे लेने हैं। और अगर आपको ब्लड प्रेशर, शुगर या आपकी उम्र ज़्यादा है, जो कि देखा गया है कि कोविड के हिसाब से उन पेशेंट्स में ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन है या ज़्यादा मोर्टेलिटी का रिस्क है, तो आपको डेफिनेटली एक्स्ट्रा प्रिकॉशन लेना चाहिए। आपको बाहर जाना अपना बिल्कुल नहीं करना चाहिए अगर आपके लिए बिल्कुल इमरजेंसी या ज़रूरी नहीं है तो।
Thank you, thank you for the advice sir. Uh, two more questions we have. Uh, एक सवाल सर जो पेशेंट के मन में हमेशा आता है, जो सवाल भी बोल सकते हैं, डर भी बोल सकते हैं, कि आर्थराइटिस साल भर साल बुरा होते जाता है, means it would become worse for the patient, is it right और is it just a myth?
Okay, so again I would say ये इस बात पे डिपेंड करता है कि हम किस टाइप के आर्थराइटिस की बात कर रहे हैं। अगर हम रूमेटॉइड आर्थराइटिस की बात कर रहे हैं जो कम एज में स्टार्ट होता है और इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस है, तो उसको अर्ली स्टेज में ट्रीट करके आप व्यक्ति एकदम नॉर्मल हो सकता है। और कई बार आपके लिए बताना मुश्किल होगा कि ये व्यक्ति को रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, बट हाँ, वो जो इम्प्रूवमेंट है वो मेडिसिन के साथ है। ज़्यादातर आर्थराइटिस जैसी जो तकलीफें हैं वो लॉन्ग टर्म की प्रॉब्लम्स हैं, इनके लिए कोई शॉर्ट टर्म ट्रीटमेंट या कोर्स अवेलेबल नहीं है कि हमने इनको कुछ दिन दवाई दी और आर्थराइटिस हमेशा के लिए चला गया। ऐसा सिर्फ बहुत कम प्रतिशत लोगों में हो, हो पाता है, शायद 10 से 15% के अंदर ही। ज़्यादातर लोगों को रेगुलर ट्रीटमेंट लेनी पड़ती है, पर समय के साथ दवाई की डोज और दवाई का जो लेने का फ्रीक्वेंसी है वो कम हो जाता है। और अगर हम दूसरे आर्थराइटिस की बात करें, ऑस्टियोआर्थराइटिस जो एजिंग रिलेटेड है, वियर एंड टीयर है, तो अगर जैसे जैसे एज बढ़ती है <clears throat> तो वियर एंड टीयर का प्रोसेस भी बढ़ जाता है। पर अगर वो व्यक्ति भी रेगुलर एक्सरसाइज करे, अपना वेट कंट्रोल करें, वजन कम करें और जो मेडिसिन हैं वो लें रेगुलरली, तो उनको भी इम्प्रूवमेंट हो सकता है। और अगर वो इम्प्रूवमेंट नहीं हो रहा तो जॉइंट रिप्लेसमेंट करके वो ऑलमोस्ट नॉर्मल हो सकते हैं। तो ये जो आपने बात बोली कि सभी लोगों में आर्थराइटिस हर साल दर साल बढ़ता ही जाता है, this is not true, ये सही नहीं है।
Uh, so one question we have, uh, from, uh, our, uh, viewer, uh, Mister Vijay Lakshmi.
Hmm.
Uh, he's asking, can arthritis patient eat curd and lassi in winter?
Yeah, so again, like I said, <clears throat> this should be avoided only in that person in whom when consuming these products cause worsening of pain and stiffness.
मतलब चालीस से पचास परसेंट पेशेंट जो मेरे रूमेटॉइड के होंगे वो बोलते हैं कि हम दही खाएं हमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होती, पर हमें उन्होंने मना किया तो इसलिए हमने उसे रोका हुआ है। ऐसा ज़रूरी नहीं है। जो कर्ड है it is a very good source of calcium, it is very good source of proteins, it is very good source of good bacteria which is <clears throat> pre probiotics. तो जस्ट because कि किसी ने बोला है कि कर्ड अवॉइड करना है और आप कर्ड अवॉइड करने लग जाएं is not logical. You should avoid curd only if consuming curd makes the joint pain <clears throat> worse with worse stiffness and pain and swelling. अगर वो खाने से दिक्कत बढ़ती है तो ही आपको उसको रोकना है, अदरवाइज आप आराम से ले सकते हैं।
Sir, we will take one last question. Uh, this is for parents.
Yes.
Can children get, get arthritis? And if yes, what can be done to prevent it?
Yes. So the kind of arthritis <clears throat> which occurs in children is called as JIA, juvenile idiopathic arthritis. अभी juvenile idiopathic <clears throat> arthritis के पांच सब टाइप होते हैं जो सॉरी <clears throat> अलग-अलग तरह के लक्षण दे सकते हैं। ये जो बच्चों में जॉइंट की तकलीफ होती है <clears throat> ये हाथों के छोटे जॉइंट को प्रभावित कर सकती है, स्पाइन को भी अफेक्ट कर सकती है या शरीर के सारे जॉइंट्स को अफेक्ट कर सकती है। कुछ बच्चों में ये जो जॉइंट की प्रॉब्लम है ये बुखार के साथ आती है और ऐसा भी हो सकता है कि आपको या बच्चों को जॉइंट का इन्फेक्शन हो जाए, वो अलग तक अलग तकलीफ है, उसको सेप्टिक आर्थराइटिस कहते हैं। वो पर्टिकुलरली हमेशा <clears throat> एक ही जॉइंट को प्रभावित करता है और वो जॉइंट सूजा होगा, लाल होगा और तेज बुखार के साथ होगा। तो जो जोड़ों की तकलीफ है बच्चों में कम देखी गई है पर देखी जाती है।
Thank you, sir. Thank you for taking all the questions in, uh, this quick time. Uh, any concluding remark और या पेशेंट के लिए कोई सुझाव जवाब देना चाहेंगे?
यस, uh, मैं आपको यही सुझाव दूंगा कि <clears throat> एक तो कोविड में आप अपना ख्याल रखिए, मास्क डाल के रखिए, अगर ज़रूरत नहीं है जाने की तो कृपया उसको अवॉइड कीजिए। आजकल जैसे हम देख रहे हैं कि लोग थोड़े केयरलेस हो गए हैं क्योंकि कोविड बहुत टाइम से है और अब लोगों का ध्यान उसके ऊपर से हट रहा है, कम हो रहा है। अ, लोग मैरिजेस फंक्शन में जा रहे हैं, शादियों में जा रहे हैं, तो मैं यही कहूँगा कि अगर क्राउडिंग अवॉइड की जा सकती है तो वो बेस्ट है। अगर आपका जाना बहुत ज़रूरी है तो कृपा करके मास्क का उपयोग करें और ध्यान रखें, हाथ हमेशा साफ रखें और ग्रुप में ना रहें, मतलब आप दूरी बनाए रखें अगर आप कोई फंक्शन में भी जा रहे हैं तो। अपनी आर्थराइटिस की मेडिसिन आप रेगुलरली लेते रहें, क्योंकि अगर उसको आप सडनली रोक देंगे तो जो आर्थराइटिस बढ़ेगा उसके लिए हमें ठीक करने के लिए और ज़्यादा दवाइयों की डोज देनी पड़ेगी, जो कि एक बहुत अच्छा ऑप्शन नहीं है। अपनी ट्रीटमेंट रेगुलर लेते रहें ताकि आप अपनी बीमारी को कंट्रोल में रखें।
अगर आपको बुखार या कोविड के प्रकार का कोई भी लक्षण होता है, चाहे वो खांसी है, जुकाम है या सांस लेने में तकलीफ है, घबराएं बिल्कुल भी नहीं। अपने पास के कोविड सेंटर में या जो कोविड ट्रीट कर रहे हैं डॉक्टर उनसे मिलें जाके, उनको ये ज़रूर बताएं कि आप क्या दवाई ले रहे हैं। आपकी दवाइयाँ जो आर्थराइटिस की चल रही हैं, आप अपने रूमेटोलॉजिस्ट से भी बात करें कि उसको किस तरह से बंद करना है या चेंज करना है या कंटिन्यू रखना है, और उसके अकॉर्डिंगली आप डिसीजन लें। अब अगर वैक्सीन पास ही है तो हमारे लिए बहुत ही खुशखबरी की बात है कि हो सकता है ये पेंडेमिक जितनी उम्मीद है उससे <clears throat> जल्दी ख़त्म हो जाए और जल्दी हम लोग नॉर्मल लाइफस्टाइल में वापस आ सके। Thank you.
Thank you. Thank you, Arya sir, for this wonderful concluding remark, and thank you for sharing your valuable time and knowledge with us, especially on Sunday.
Thank
It was a pleasure having you here today with, with us, and we hope that we can meet again in future on such interesting topic.
sure.
Also, thanks to all the viewers for joining us. The recording of this session would be shared with all the participants after due permission from Arya sir.
Okay okay सभी को
So till next time, till next time we meet, on behalf of complete team of RPGLS, stay safe, take care, and goodbye. Thank you.
सबको नमस्ते। Thank you.
Namaste.